स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel freedom factory study में। आज हम लोग पढ़े हैं कक्षा सात गणित अभ्यास सात सी वाणिज्यिक गणित। इसका पहला सवाल दिया हुआ हमारा कि वह राशि ज्ञात कीजिए जिसका पैंतीस प्रतिशत दो सौ अस्सी है, ठीक है ना, पैंतीस प्रतिशत दो सौ अस्सी है, उसको ज्ञात करना है। ये तीन सवाल दिए हैं, तीनों को हम लोग बहुत ही अच्छे से ज्ञात करेंगे। देखिएगा यहाँ पे देखेंगे, मान लेंगे सबसे पहले कि माना हुआ संख्या बराबर, मतलब सिक्योर पूछ रहा है, ये पैंतीस परसेंट का वैल्यू दिया हुआ है, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू पूछ रहा है हंड्रेड परसेंट कितना होगा इसका। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे इसको कि लिखेंगे कि माना, माना वह राशि बराबर वह राशि, राशि एक्स है, वह राशि क्या है, एक्स है, यक्स का पैंतीस प्रतिशत, एक्स का पैंतीस प्रतिशत क्या होगा, दो सौ अस्सी के बराबर है। समझ में आ गया। तो अब देखिए प्रतिशत हटाने के लिए हम लोग क्या करेंगे इसमें कि सौ से भाग देंगे, तो इसका मतलब हो जाएगा यक्स गुणे यहाँ पर हो जाएगा पैंतीस बट्टे में हो जाएगा सौ और बराबर यहाँ पर हो जाएगा दो सौ अस्सी। अब क्या करते हैं कि पाँच से इसको कटाएंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच से इसको कटाएंगे पाँच दूना के दस, ये बीस बार में कट जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसको क्या करेंगे कि ये गुणा है, मतलब यहाँ पे आप कर सकते हैं इसको कि इसका गुणा इसमें कर लेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा सात यक्स बराबर यहाँ पे हो जाएगा दो सौ अस्सी और गुणे यहाँ पे हो जाएगा हमारा बीस, ठीक है। अब ये सात से इसको कटा सकते हैं, सात चौक अट्ठाईस, चार बार में कट जाएगा, चार में दो का गुणा करेंगे कितना हो जाएगा हमारा आठ, मतलब x की जो वैल्यू निकल के आ जाएगी आठ, और यहाँ पे एक जीरो, यहाँ पे एक जीरो, मतलब डबल जीरो लगा देंगे और ये निकल के आ जाएगा आठ सौ, ठीक है। तो इस तरीके से ये x जो निकल के आया आठ सौ, मतलब लिख सकते हैं क्या तो वह राशि बराबर कितना हो जाएगी आठ सौ, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। समझ में आ गया ये चीज़। अब चलते हैं हम इसके दूसरे सवाल में। दूसरा दि-, सवाल दिया हुआ है ऐसे ही, तो इसको लिख लेंगे कि माना, ठीक है ना, माना यहाँ पे, अ, वह राशि बराबर वह यहाँ पर हो जाएगा राशि, राशि x है, माना वह राशि क्या है x है। अब क्या करेंगे कि हम लोग यहाँ पे लिख देंगे कि x का तीन बट्टे में पाँच प्रतिशत, ठीक है ना, प्रतिशत बराबर नब्बे के इक्वल है, ठीक है। अब प्रतिशत हटाने के लिए ब-, हटाएंगे तो सौ का गुणा करेंगे, अ, सौ के नीचे में भाग देंगे तो यहाँ पे कर सकते हैं यक्स गुणे यहाँ पे हो जाएगा तीन बटे में पाँच और गुणे सौ, भागे कर लेंगे, भागे सौ तो सौ कर लेंगे इक्वल टू नब्बे, इस तरीके से नब्बे कर लेंगे। एक चीज़ और भी ध्यान रखिएगा, ऊपर वाला भाग इस वाले को कटा सकते हैं इसके नीचे वन रख करके, ठीक है। तो अब तीन से इसको कटा लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा तीन, मतलब तीस हो गया। अब देखिए इस पाँच से ये पाँच में सौ को गुणा करेंगे पाँच सौ, पाँच सौ में तीन का गुणा कर देंगे, मतलब x की जो वैल्यू हो जाएगी पाँच सौ और तीन में गुणा करेंगे तो पाँच तीन पंद्रह, और यहाँ दो जीरो था एक जीरो वहाँ पर, मतलब तीन जीरो हो जाएगा, मतलब वह संख्या जो हो जाएगी वो हो जाएगी पंद्रह सौ, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसमें जो अगला सवाल दिया हुआ उसमें भी मान लेंगे कि माना, ठीक ना, वह राशि, वह राशि राशि एक्स है, वह राशि क्या है, यक्स है। मतलब यक्स का जीरो दशमलव दो पाँच प्रतिशत जो है वो छः सौ के बराबर है। अब बात समझ में आ गया। तो इसका मतलब कि आप 100 से इसमें भाग देंगे प्रतिशत को हटाने के लिए, तो यहाँ पे यक्स गुण यहाँ पे हो जाएगा जीरो दशमलव दो पाँच बटे में हो जाएगा हमारा सौ। ये बात समझ में आ गया। अब इस्कल टू यहाँ पे हो जाएगा हमारा छः सौ, ठीक है। अब देखिए क्या है हमारा कि इसमें क्या करते हैं हम लोग कि ये 25 से कटा सकते हैं तो इसको, या फिर 100 से डायरेक्टली इसमें गुणा करके 25 से कर लेते हैं। तो यक्स बराबर यहाँ पे हो जाएगा हमारा, यहाँ पे यक्स बराबर डायरेक्टली मैं कर दूँ इसको, चलिए ठीक है डायरेक्ट नहीं करता हूँ, यहाँ पे कर लेता हूँ जीरो दशमलव दो पाँच, इस तरीके से समझ में आ गया। स्कल टू यहाँ पे 600 और गुणे कितना हो जाएगा हमारा 100, ये नीचे वाले का ऊपर में गुणा किए 600 आ गया। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग कर लेंगे कैसे कि यक्स गुणा है उधर जाकर भाग हो जाएगा, मतलब यक्स बराबर यहाँ पे हो जाएगा 600 और 100 को गुणा करेंगे तो दो जीरो यहाँ, दो जीरो यहाँ, चार जीरो, मतलब एक दो तीन और चार जीरो बटे में गुणा है तो उधर जाकर भाग, मतलब जीरो दशमलव दो पाँच। अब देखिए ये दशमलव दो हटाने का मतलब दो जीरो और बढ़ जाएगा, तो यहाँ पे x बराबर दो दशमलव हटाएंगे मतलब दो जीरो बढ़ जाएगा, मतलब चार जीरो अब छः जीरो हो जाएगा, तो छः और एक दो तीन चार पाँच छः बटे में हो जाएगा हमारा पच्चीस। अब पच्चीस से इसको कटाएंगे तो पच्चीस से इसको कटाएंगे तो इसको कटा के देखिए कितना आ जाएगा, x बराबर क्या हो जाएगा हमारा, पच्चीस से कटाएंगे पच्चीस दूना पचास, अब बच गया हमारा दस सौ हो गया, तो पच्चीस चौके कितना हो जाएगा सौ, मतलब चार जीरो खत्म हो गया, ये चौबीस बार में खत्म हो जाएगा दो जीरो के साथ, मतलब चार जीरो आगे चिपका देंगे, एक दो तीन और ये चार, ठीक है। तो इस तरीके से आपका निकल करके आ जाएगा दो लाख चालीस हज़ार, मतलब जो इसकी वैल्यू निकल के आ जाएगी वो हो जाएगी दो लाख चालीस हज़ार, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, मतलब जो x की वैल्यू निकल के आ जाएगी वो हो जाएगी दो लाख चालीस हज़ार, ठीक है। तो इस तरीके से ये पहला सवाल हुआ ख़त्म, ठीक है ना। थोड़ा सा जगह कम था मेरे पास इसलिए थोड़ा सा देख लीजिएगा, ध्यान से देखेंगे समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए दूसरा हमारा सवाल दिया हुआ है कि किसी राशि का पाँच प्रतिशत छः सौ रुपये के पंद्रह प्रतिशत के बराबर है, वह राशि ज्ञात करना है। किसी राशि का पाँच प्रतिशत, ठीक है ना, छः सौ रुपये के पंद्रह प्रतिशत के बराबर है। देखिए किसी राशि का पाँच प्रतिशत के तो मान लेंगे कि वह राशि क्या हो जाएगी, यक्स हो जाएगी। मान लेंगे कि माना, ठीक है ना, माना वह, ठीक है ना, राशि राशि यक्ष है, माना हुआ राशि क्या हो जाएगा हमारा, यक्ष है। अब यक्ष का, ठीक है ना, यक्ष का पाँच प्रतिशत जैसा बोला है वैसे समझिएगा, किसी राशि का मतलब x का पाँच प्रतिशत, किसी राशि का पाँच प्रतिशत मतलब x का पाँच प्रतिशत, ठीक है ना, कितने के बराबर है वो x का पाँच प्रतिशत, ठीक है ना, छः सौ के पंद्रह प्रतिशत के, ठीक ना, छः सौ के पंद्रह प्रतिशत के बराबर है, मतलब छः सौ का पंद्रह प्रतिशत के बराबर है, पंद्रह प्रतिशत के बराबर है, बराबर है। तो हमें बताना है वो राशि क्या होगी, तो हम लोग 600 का पंद्रह प्रतिशत, यहाँ से प्रतिशत हटाएंगे सौ से भाग देंगे, यहाँ प्रतिशत हटाएंगे सौ से भाग देंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा यक्स गुणे यहाँ पर हो जाएगा पाँच बटे में हो जाएगा सौ, इस्कल टू यहाँ पर हो जाएगा छः सौ गुणे यहाँ पर हो जाएगा पंद्रह बटे में हो जाएगा हमारा सौ, ये जीरो ये जीरो ये जीरो ये जीरो, और पाँच से इसको कटाएंगे तो ये पाँच दूना दस बीस बार में कट जाएगा। मतलब जो आपका निकल करके आएगा आंसर यहाँ से देखिएगा एक्स बट्टे में हो जाएगा हमारा बीस इस्कल टू यहाँ पर जाएगा पंद्रह छक्का नब्बे, मतलब नब्बे हो जाएगा। ये नब्बे का इसमें गुणा करेंगे तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा नौ दूनी अट्ठारह और डबल जीरो लग जाएगा, एक जीरो दो जीरो मतलब दो जीरो लगा देंगे, मतलब ये निकल के आ जाएगा आपका अट्ठारह सौ रुपये, ठीक है ना। मतलब जो मानेंगे वो हो जाएगा अट्ठारह सौ रुपये। इस तरीके से दूसरा सवाल हुआ खत्म। अब हम लोग आते तीसरा सवाल हमारा दिया हुआ है कि एक चुनाव में सात हज़ार पाँच सौ मतदाताओं में से बीस प्रतिशत मतदाताओं ने वोट मतलब कि मत नहीं डाले, ठीक है ना। मतलब कुल, कुल टोटल कितने मतदाता हैं वो लिख लेंगे हम लोग। कुल मतदाता यहाँ पे लिखेंगे कुल, ठीक ना, मतदाता, मतदाता इसकल टू सात हज़ार पाँच सौ हैं, ठीक है ना, सात हज़ार पाँच सौ हैं। इसमें से बीस प्रतिशत क्या किया इन्होंने कि वोट नहीं डाले, बीस प्रतिशत, ठीक ना, मतदाताओं ने, मतदाता ने मत नहीं डाले, मत नहीं डाले, ठीक ना, डाले। जब बीस प्रतिशत मतदाताओं ने मत नहीं डाले, इसका मतलब ये होता है कि अस्सी प्रतिशत मतदाताओं ने मत डाले, क्योंकि हंड्रेड परसेंट किसी का भी होता है, अस्सी परसेंट डालें तो आप डायरेक्टली अस्सी परसेंट का भी निकाल सकते हैं या फिर इसका निकाल करके घटा लेंगे। तो जैसा है आपका अभी सेवेंथ में है तो जिस हिसाब से बताना है उसी हिसाब से बताते हैं हम इसको। मतलब यहाँ पे देखिए सात हज़ार पाँच सौ लोगों में से बीस प्रतिशत लोगों ने मत को नहीं डाला। इसका मतलब प्रतिशत हटाने के लिए सौ से भाग देते हैं, आप लोगों को बताया अभी हम। तो सात हज़ार पाँच सौ गुणे यहाँ पर हो जाएगा बीस, बट्टे में हो जाएगा हमारा सौ, क्योंकि हम लोग बीस को हम लोग क्या कर रहे हैं, हटा रहे हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा जीरो जीरो ये जीरो ये जीरो, और पचहत्तर में दो को गुणा करेंगे तो पचहत्तर दुना के डेढ़ सौ, और यहाँ पे एक जीरो है तो ऑलरेडी एक जीरो लगा देंगे। मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि पंद्रह सौ लोगों ने वो मत को नहीं डाला, पंद्रह सौ लोगों ने लोगों ने मत को नहीं डाला है, पंद्रह सौ लोगों का। अब देखिए इसमें कुल मत पड़े थे कितने, कुल मत कितनी थी हमारे सात हज़ार पाँच सौ, जिसमें से पंद्रह सौ लोग नहीं डाले, तो कुल मत पड़े बराबर यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग कि कुल मत पड़े बराबर, यहाँ पे कुल, ठीक ना, मत पड़े बराबर, पड़े बराबर, यहाँ पर जगह सात हज़ार पाँच सौ कुल पड़ने वाले थे, लेकिन उसमें से पंद्रह सौ लोगों ने मत नहीं दिया, तो बच गया आपका कितना, पाँच हज़ार, छः हज़ार मत इसका मतलब उसमें पड़ा था। तो इसका आंसर हो जाएगा छः हज़ार। और यही इसका क्या हो जाएगा।
देखिए अगला जो आंसर।
सवाल दिया है चौथा, वो दिया हुआ है कि खड़िया में चालीस प्रतिशत कैल्शियम, बारह प्रतिशत कार्बन और अड़तालीस प्रतिशत ऑक्सीजन है। एक किलोग्राम खड़िया में प्रत्येक की मात्रा अलग-अलग बतानी है। तो हम लोगों को लिखेंगे कि एक किलोग्राम, एक किलोग्राम, ठीक ना, एक किलोग्राम सॉरी एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार ग्राम, एक हज़ार ग्राम, एक हज़ार ग्राम होता है। ये बात समझ में आ गया। अब देखिए इसमें खड़िया की मात्रा एक हज़ार ग्राम में, एक हज़ार ग्राम में चालीस प्रतिशत खड़िया है, चालीस प्रतिशत क्या है हमारा खड़िया, खड़िया। तो यहाँ पर हो जाएगा एक हज़ार और चालीस प्रतिशत, जब चालीस प्रतिशत को प्रतिशत हटाएंगे तो नीचे में सौ से क्या कर देंगे, भाग देंगे, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, यहाँ पे गुणा कर लेंगे तो चार, चालीस से कम चालीस और एक जीरो लगा लेंगे क्योंकि दस से गुणा कर रहे हैं, तो चार सौ ग्राम क्या हो जाएगा हमारा खड़िया। अब दूसरा हमारा बारह प्रतिशत कार्बन, तो लिखेंगे हम लोग एक हज़ार ग्राम में, एक हज़ार ग्राम में बारह प्रतिशत क्या है हमारा, बारह प्रतिशत कार्बन, कार्बन। तो जब बारह प्रतिशत कार्बन है इसका मतलब ये हो जाता है कि एक हज़ार गुणे यहाँ पर हो जाएगा हमारा बारह, एक हज़ार गुणे यहाँ पर हो जाएगा हमारा बारह बटे में हो जाएगा हमारा सौ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जीरो जीरो, ये जीरो और ये जीरो, ये सौ कहाँ से आया, क्योंकि बारह प्रतिशत था, प्रतिशत हटाया इसलिए सौ आया, ठीक है। अब यहाँ पे हो जाएगा जब दस का गुणा करेंगे बारह में तो एक सौ बीस यहाँ पे हो जाएगा हमारा ग्राम, एक सौ बीस ग्राम क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पे कार्बन हो जाएगा। अब कार्बन के बाद अड़तालीस प्रतिशत ऑक्सीजन है, तो यहाँ पर लिखेंगे एक हज़ार ग्राम में, ठीक ना, ग्राम में अड़तालीस प्रतिशत क्या है हमारा ऑक्सीजन है, अड़तालीस प्रतिशत क्या है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन। अतः एक हज़ार का अड़तालीस बट्टे में कितना हो जाएगा हमारा सौ, और ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो से कटाएंगे तो चार सौ अस्सी ग्राम क्या हो जाएगा हमारा ऑक्सीजन हो जाएगा। देखिए चार सौ अस्सी ग्राम ऑक्सीजन, एक सौ बीस ग्राम क्या हो जाएगा खड़िया, और चार सौ ग्राम क्या हो जाएगा हमारा, ये चार सौ ग्राम इसमें ये हो जाता है चार सौ ग्राम खड़िया, बारह परसेंट कार्बन, बारह परसेंट, एक सौ बीस ग्राम कार्बन और चार सौ अस्सी ग्राम ऑक्सीजन हो जाएगा। और प्रत्येक की मात्रा पूछा था तो प्रत्येक की मात्रा हमने अलग अलग निकाल दिया है, तो आप इसमें लिख सकते हैं कि प्रत्येक की मात्रा अगर लिखना है तो आप लिख सकते हैं खड़िया, इसमें खड़िया, खड़िया बराबर यहाँ पे हो जाएगा हमारा चार सौ ग्राम, चार सौ ग्राम, ठीक है ना। और यहाँ पे हो जाएगा कार्बन, कार्बन यहाँ पे हो जाएगा एक सौ बीस ग्राम, ठीक है ना, ग्राम। और यहाँ पे ऑक्सीजन की बात करेंगे तो ऑक्सीजन यहाँ पे आपका हो जाएगा, ऑक्सीजन बराबर यहाँ पे चार सौ अस्सी ग्राम, ठीक है ना, चार सौ अस्सी ग्राम। तो इस तरीके से ये आपका निकल करके आंसर पर आ जाएगा, ठीक है। पांचवा सवाल हमारा दिया हुआ है, एक गांव की जनसंख्या बारह सौ है, इसमें से चालीस प्रतिशत पुरुष हैं, तीस प्रतिशत स्त्री हैं और शेष बच्चे हैं। तीनों की अलग अलग संख्या ज्ञात करनी है। तो मान लेंगे कि यहाँ पे गांव पे कुल जनसंख्या तो दी हुई है, तो मानना इसमें है नहीं। यहाँ पे लिखेंगे गांव की कुल जनसंख्या बराबर, यहाँ पे लिखेंगे गांव की, ठीक ना, गांव की कुल जनसंख्या, कुल जनसंख्या जनसंख्या यहाँ पे 1200 है, 1200 है। गांव की कुल जनसंख्या 1200 है, जिसमें से 40% क्या है हमारे पुरुष हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे पुरुषों की संख्या, पुरुषों, ठीक ना, की संख्या, की संख्या ये हो जाएगी हमारी 40%, पुरुषों की संख्या 40%। तो जब पुरुषों की संख्या 40% है, मतलब पुरुषों की संख्या अगर अंकों में निकालते हैं तो निकलेगा हमारा पुरुषों की संख्या, पुरुषों की संख्या, संख्या तो यहाँ पे 1200 का 40 बट्टे में हो जाएगा हमारा 100, 0 0 0 0 कट जाएगा, 12 चौक कितना हो जाएगा हमारा 48, और यहाँ पे 0 लग जाएगा, मतलब 1200 में से 480 क्या हमारे पुरुष हैं, पुरुष, ठीक है ना। अब लिखेंगे हम लोग कि महिलाओं की संख्या, महिला की संख्या, महिलाओं की संख्या, की संख्या, महिलाओं की संख्या यहाँ पे कितना प्रतिशत है, यहाँ पे 1200 का, 1200 का कितना प्रतिशत, 30 प्रतिशत, 30 प्रतिशत। इसका मतलब 1200 गुणे यहाँ पर जाएगा 30 बट्टे में हो जाएगा हमारा 100, क्योंकि प्रतिशत हटाएंगे तो 100 नीचे भाग चला जाएगा, 0 0 0 और बारह तीन छत्तीस, मतलब 360 क्या है हमारी महिला है, महिला, ठीक ना, महिला है। अब ध्यान से इस बात को समझिएगा कि जब बच्चों की संख्या निकालनी है तो हम लोग का महिला का निकल गया, पुरुष का निकल गया, तो बच्चों का क्या होगा, इन दोनों को जोड़ के अगर 1200 में से घटा देंगे तो बच्चों का निकल जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे बच्चों की संख्या बराबर बच्चों की, यहाँ पर हो जाएगा संख्या, बच्चों की संख्या क्या होगी बताइए आप लोग। यहाँ पर हो जाएगा 1200 पूरा टोटल मतलब जनसंख्या है, इसमें से माइनस कर देंगे 480 इसमें से पुरुष हैं और 360 महिला हैं, तो जब दोनों को जोड़ के घटा लेंगे तो निकल के आ जाएगा, मतलब 1200 माइनस इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा 0 और 8 और 6 14 को 4 और यहाँ पर 4 3 7 1 8, 800 यहाँ पे हो जाएगा 40, इसमें से घटाते हैं तो आपका निकल के आ जाएगा यहाँ पे कितना हो जाएगा 360, यहाँ पे हो जाएगा 300, यहाँ पर हो जाएगा 360, ये आ जाएंगे बच्चों की संख्या। और यही इसका छठा सवाल हमारा दिया हुआ है कि एक मिश्रण में 20% लोहा, 38% रेत और शेष कांच है।
आते हैं तो क्या हो जाएगा आंसर।
समझिएगा इस बात को कि एक मिश्रण में 20% लोहा, 38% रेत और शेष कांच है। यदि मिश्रण में कांच की मात्रा 168 ग्राम है, ठीक है ना, 168 ग्राम है, तो मिश्रण में कुल मात्रा बतानी है। तो यहाँ पे देखिए मिश्रण में कुल मात्रा, यहाँ पे मान लेंगे कि माना, माना मिश्रण की कुल मात्रा, मिश्रण की कुल मात्रा, की कुल मात्रा, मात्रा एक्स ग्राम है, एक्स ग्राम है। अब देखिए जब मात्रा कुल एक्स ग्राम हो जाता है। तो ये बात इसको समझ में ये बात आ रही है आपको कि यक्स का, यक्स का मतलब भी बीस प्रतिशत, ये किसका है, कांच का मात्रा है, कांच की मात्रा है ना, कांच इतना है और कांच शेष कांच है कितने में से पूरा मात्रा कितना होता है, हंड्रेड होता है अपने आप में, मतलब कि हंड्रेड परसेंट में से, समझिएगा बात को, हंड्रेड परसेंट में से आपका क्या है कि बीस प्रतिशत लोहा है यहाँ पे और प्लस अड़तीस प्रतिशत क्या है हमारा रेत है और शेष कांच है, मतलब सौ में से इन दोनों को जोड़ के इसको घटा देंगे तो कांच की मात्रा निकल जाएगी। तो कांच की मात्रा बराबर यहाँ पर हो जाएगा कांच की मात्रा, कांच बराबर यहाँ पे दोनों को जोड़ देंगे तो अंठावन अंठावन में से उसको घटाएंगे तो कितना बच जाएगा हमारा फोर्टी टू, बयालीस प्रतिशत क्या हो जाएगा हमारा कांच हो जाएगा। समझ में आ गया, ये बात समझ में आई कि बयालीस प्रतिशत क्या हो जाएगा इसमें से कांच हो जाएगा। अब देखिए लिखना है कि मिश्रण में कांच की मात्रा, यहाँ पे मिश्रण में कांच की मात्रा, मिश्रण, ठीक ना, मिश्रण में कांच की मात्रा, कांच की यहाँ पे हो जाएगा मात्रा, कांच की मात्रा बराबर यहाँ पे हो जाएगा x माने ही है तो मतलब x का बयालीस प्रतिशत जो कि कितने के बराबर है, एक सौ अड़सठ के बराबर है, क्योंकि एक सौ अड़सठ ग्राम है ना, ये माने हैं x, x का बयालीस परसेंट एक सौ अड़सठ के बराबर है। अब यहाँ पे देखिए ये परसेंटेज हटाएंगे तो बच्चे में भाग हो जाएगा, मतलब x गुणे यहाँ पे हो जाएगा बयालीस बटे में हो जाएगा सौ और गुणे यहाँ पे हो जाएगा सिक्सटी एट, वन सिक्सटी एट, ठीक है। अब देखिए इसको अगर कटाते हैं चार बार में तो ये चार बार में कट जाएगा, चार चौके सोलह, यहाँ पे चार से कट जाएगा, चार बार में कट जाएगा, चार बार में। अब यक्स बराबर कितना हो जाएगा, चार में सौ का गुणा करेंगे तिरिक, तो यक्स बराबर हो जाएगा चार सौ ग्राम, मतलब जो कुल मात्रा थी वो थी चार सौ ग्राम। तो लिख सकते हैं मिश्रण की कुल मात्रा, जो मिश्रण की कुल मात्रा चार सौ ग्राम। यहाँ पे आंसर आप लिख सकते हैं मिश्रण की कुल मात्रा क्या हो जाएगी, कुल यहाँ पे हो जाएगा मात्रा, कुल मात्रा, मात्रा चार सौ ग्राम है, चार सौ ग्राम, ठीक है ना। आराम से देखिएगा, निकालिएगा, निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब चलते हैं हम इसके सातवां सवाल हमारा दिया है, वार्षिक परीक्षा में गणित के कुल बयालीस प्रतिशत तथा अंग्रेजी के कुल बत्तीस प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हो गया, मतलब फेल हो गए। यदि यहाँ पे बोला है कि बारह प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हुए, बारह प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हुए, तो कितने प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए? यदि कुल उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या यहाँ पे सात सौ साठ हो तो परीक्षा में कुल कितने कितने विद्यार्थी थे? प्रतिशत में आ, मतलब बताना है आपको कि परीक्षा में कुल कितने विद्यार्थी थे। तो यहाँ पे जैसे जैसे आपको दिया हुआ है वैसे वैसे लिखिए। पहले गणित में कुल अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या, ठीक है ना, गणित में कुल, गणित रहेगा यहाँ पे, गणित में कुल विद्यार्थी अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या, अनुत्तीर्ण, ठीक ना, अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थी की संख्या की संख्या या फिर विद्यार्थी बराबर, डायरेक्टली विद्यार्थी लिखिए, संख्या लिखने की जरूरत नहीं है, बयालीस प्रतिशत, ठीक है ना। और यहाँ पे अंग्रेजी में कितने हैं वो लिखिए, अंग्रेजी में, ठीक ना, कुल अनुत्तीर्ण, कुल अनुत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण, ये अंग्रेजी में कितने अनुत्तीर्ण हैं, तो अनुत्तीर्ण विद्यार्थी, विद्यार्थी जरूर लिखिएगा आप लोग, विद्यार्थी यहाँ पे हो जाएगा थर्टी टू प्रतिशत, मतलब बत्तीस प्रतिशत यहाँ पे लिखा हुआ है, ये चीज़ देख के लिखिएगा, ठीक है। यदि बारह प्रतिशत विद्यार्थी दोनों में अनुत्तीर्ण होते हैं, अब देखिए दोनों विषयों में, ठीक ना, दोनों विषयों में, विषयों में क्या हमारा अनुत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण विद्यार्थी, यहाँ पर हो जाएगा विद्यार्थी, विद्यार्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी कितने हमारे बारह प्रतिशत हैं, दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी बारह प्रतिशत है। केवल गणित में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी, अब बताना है केवल गणित में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी की बात किया जाए, जब दोनों विषयों में है तो केवल गणित में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी, तो यहाँ पर लिखेंगे केवल, केवल गणित में, गणित में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी, अनुत्तीर्ण विद्यार्थी, विद्यार्थी यहाँ पे हो जाएगा विद्यार्थी इक्वल टू, यहाँ पे देखिए बयालीस टोटल था, इसमें से बारह प्रतिशत निकाल देंगे तो बच करके निकल के आएगा आपका थर्टी प्रतिशत, तीस प्रतिशत, ठीक है। केवल अंग्रेजी में आप लिखेंगे आप लोग केवल, ठीक है ना, अंग्रेजी में, अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी, अनुत्तीर्ण, ठीक है ना, अनुत्तीर्ण विद्यार्थी, विद्यार्थी। अब यहाँ पे लिखेंगे कितना हमारा है, यहाँ पे थर्टी टू बत्तीस है और इसमें से बारह घटा देंगे तो निकल के आ जाएगा आपका बीस प्रतिशत। अब समझिएगा बात को, ये बीस प्रतिशत आपका निकल करके आ गया कि केवल अंग्रेजी में इतने अनुत्तीर्ण हैं। तो कुल अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या, अब कुल अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कुल अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या, अनुत्तीर्ण, ठीक ना, अनुत्तीर्ण विद्यार्थी बराबर विद्यार्थी, ठीक है ना, विद्यार्थी इक्वल टू, यहाँ पे देखिए गणित में तीस हैं और अंग्रेजी में बीस हैं और प्लस दोनों में बारह हैं, सब मिला करके सिक्सटी टू प्रतिशत मतलब बासठ प्रतिशत विद्यार्थी सब फेल हैं। तो मतलब दोनों विषयों में उत्तीर्ण विद्यार्थी तब कितने हो जाएंगे, इसमें से घटा देंगे सौ में से तो पता चल जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे दोनों विषयों में, दोनों विषयों में, विषयों में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी, सॉरी उत्तीर्ण विद्यार्थी, उत्तीर्ण याद रखिएगा, उत्तीर्ण विद्यार्थी, विद्यार्थी, तो उत्तीर्ण विद्यार्थी हमारा हंड्रेड माइनस यहाँ पर जाएगा सिक्सटी टू इक्वल टू यहाँ पर जाएगा थर्टी एट प्रतिशत। थर्टी एट प्रतिशत विद्यार्थी क्या हुए कि उत्तीर्ण हुए, ठीक ना, ये दोनों विषयों में। तो प्रश्नानुसार आप प्रश्न में जो दिया हुआ उसको देखिए ध्यान से कर लेंगे हम लोग। दोनों विषयों में कुल उत्तीर्ण यहाँ पे लिखा हुआ है कि उत्तीर्ण, यदि उत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या सात सौ साठ है, ठीक ना, उत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या सात सौ साठ है, तो लिखेंगे हम लोग कि दोनों विषयों में कुल उत्तीर्ण विद्यार्थी, यहाँ पे लिखेंगे दोनों विषयों में, विषयों में कुल उत्तीर्ण विद्यार्थी, यहाँ पे लिखेंगे कुल उत्तीर्ण विद्यार्थी, उत्तीर्ण विद्यार्थी, विद्यार्थी, कुल उत्तीर्ण विद्यार्थी यहाँ पर हो जाएगा सात सौ साठ, ठीक है ना, सात सौ साठ है। तो कुल विद्यार्थियों का अड़तीस प्रतिशत, ये देखिए ये कुल विद्यार्थियों का अड़तीस प्रतिशत के बराबर है। इसका मतलब समझिए कुल विद्यार्थी अब निकालेंगे हम लोग, कुल विद्यार्थियों का, कुल विद्यार्थी का, विद्यार्थी का अड़तीस प्रतिशत, अड़तीस प्रतिशत जो कि सात सौ के बराबर है। इसका मतलब यहाँ पे लिखेंगे कुल विद्यार्थी बराबर कुल, ठीक ना, विद्यार्थी, ठीक ना, ध्यान देखिएगा समझ में आ जाएगा। विद्यार्थी, कुल विद्यार्थी का का मतलब गुणा हो जाएगा थर्टी एट प्रतिशत, जो कि प्रतिशत हटाएंगे तो सौ के बराबर हो जाएगा, इक्वल टू हमारा सात सौ, यहाँ पे सात सौ साठ लिखिएगा, सात सौ साठ के बराबर है, मतलब यहाँ पे भी सात सौ साठ हो जाएगा। अब देखिए ये अड़तीस दूना के कितना होता है छिहत्तर, दो बार में कट जाएगा और सौ का गुणा कर देंगे, मतलब कुल विद्यार्थी आपका निकल के आ जाएगा, कुल विद्यार्थी, ठीक ना, विद्यार्थी, कुल विद्यार्थी बराबर यहाँ पे दो और डबल जीरो लगा देंगे, मतलब दो हज़ार हैं। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सवाल है, इसको अगर सीक्वेंस में करेंगे समझ में आ जाएगा। इस तरीके से आप लिख सकते हैं कुल विद्यार्थियों की संख्या बराबर कितना हो जाएगा हमारा दो हज़ार हो जाएगा। और यही इसने पूछा था कि कुल विद्यार्थियों कितने थे, तो कुल विद्यार्थी दो हज़ार थे। अब चलते हैं हम इसके अगले सवाल। सवाल हमारा दिया हुआ है कि एक गांव की आबादी चार हज़ार है, इसमें से पाँच सौ लोग दूषित जल के प्रयोग से पीलिया से पीड़ित हैं, तो गांव में पीलिया रोगी कितने प्रतिशत हैं।
आठवें सवाल।
देखिए अब ध्यान से देखना है कि गांव में लिख देंगे हम लोग गांव, ठीक ना, में गांव की कुल आबादी, गांव में कुल लोग या गांव की कुल आबादी लिखिए, गांव की कुल आबादी, कुल, ठीक ना, आबादी, आबादी, जैसा आपको स्टेटमेंट अच्छा लगा उस हिसाब से लिखते हैं, ठीक ना। आबादी चार हज़ार है, गांव की कुल आबादी क्या हमारा चार हज़ार है, इसमें से पाँच सौ लोग मतलब क्या हो जाते हैं, पाँच सौ लोग पीलिया से पीड़ित हैं, तो लिखेंगे पीलिया से पीड़ित लोग बराबर, यहाँ पे लिखिएगा आप लोग कि पीलिया से पीड़ित लोग बराबर, ठीक ना, पीलिया से पीड़ित, ठीक ना, पीड़ित रोग लोग बराबर लोग इक्वल टू पाँच सौ हैं। समझ में आ गया, 500 लोग हैं पीलिया से पीड़ित। तो मान लेंगे कि माना एक्स प्रतिशत लोग क्या है, पीलिया से पीड़ित हैं। यहाँ पे मान लेंगे कि माना एक्स प्रतिशत लोग, एक्स प्रतिशत लोग जो हैं वो पीलिया से पीड़ित हैं, एक्स प्रतिशत लोग पीलिया से पीड़ित हैं, ठीक है ना, पीलिया से पीड़ित हैं, पीड़ित हैं, पीड़ित हैं। अब देखिए एक्स प्रतिशत लोग जब पीलिया से पीड़ित है, इसका मतलब ये होता है कि 4000 पूरा टोटल है, उसका एक्स प्रतिशत जो कि 500 के बराबर हो जाएगा, क्योंकि 500 लोग ही पीड़ित हैं, मतलब एक्स प्रतिशत जो 500 के बराबर होगा। अब यहाँ से एक्स प्रतिशत हटाएंगे मतलब नीचे में 100 हो जाएगा, मतलब यहाँ पे 4000 गुणे यहाँ पे हो जाएगा एक्स, और जब ही परसेंटेज हटाए वहाँ पे नीचे में क्या हो जाएगा 100 इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा 500, 500 हो जाएगा। और यहाँ पे एक जीरो दो जीरो, यहाँ से एक दो जीरो दो जीरो, और गुणा है उधर जाके भाग हो जाएगा, मतलब एक्स बराबर 500 बटे में हो जाएगा हमारा 40, क्योंकि नीचे 40 जीरो से जीरो कट कर लीजिएगा। दो से इसको कटाएंगे या फिर ऐसे कटा देते हैं, चार से डायरेक्टली कटा देते हैं, तो चार एक कम चार, और यहाँ पे हासिल लगाएंगे चार दुना के आठ और चार पच्चे बीस, लगभग बारह साढ़े बारह प्रतिशत हो जाएगा। मतलब लिख देंगे कि अतः यहाँ पे हो जाएगा बारह दशमलव पाँच प्रतिशत लोग जो हैं, लोग पीलिया से पीड़ित हैं, ठीक है ना, पीलिया से पीड़ित हैं, से पीलिया से पीड़ित हैं, ठीक है, पीलिया रोग भी लिख सकते हैं, पीड़ित हैं, पीड़ित हैं। तो इस तरीके से आप लोग लिख लीजिएगा, यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और इस तरीके से ये आपका जो है सात सी ख़त्म हुआ। और अगले वीडियो में हम लोग अगला चैप्टर देखेंगे सात डी। आज के लिए इतना ही। यदि आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।